Hello everyone, my name is Neha, welcome back to my channel. So आज हम waveguide की क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जो waveguide टॉपिक है ना वो फॉर्मूला बेस्ड है। ये सारे क्वेश्चंस हैं जो नेट में आए हैं वो फॉर्मूला बेस्ड हैं। तो आज हम जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो देखने वाले हैं। लेकिन जो waveguide के जो कुछ क्वेश्चंस होते हैं ना, आपको उसके लिए बेसिक्स पता होना चाहिए। तो आज हम बेसिक देखेंगे waveguide की, साथ में हम नेट के क्वेश्चन देखेंगे और इम्पोर्टेंट फॉर्मूला देखेंगे। ठीक है, let's get started. Before that, if you like my video, subscribe to my channel, press the bell icon and thumbs up button. Thank you. Waveguide क्या होती है? Waveguide एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि ईएम वेव्स, जो एनर्जी होती है या फिर बोल सकते हैं लाइट होती है, उसको एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ट्रांसमिट करने का काम करती है। ठीक है, सो हमें पता है जो लाइट होती है क्या होती है, वो सभी डायरेक्शन में मूव करती है। लाइट की जो इक्वेशन क्या होती है, वेव्स की क्या इक्वेशन होती है, ई नॉट ई की पावर में iota k vector dot r vector minus की ओमेगा टी, जहाँ पर के क्या होता है, एक वेव वेक्टर होता है। कैसे एक्सप्रेस करेंगे इसको, k x i cap plus k y j cap plus k z k cap से। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, वेव सभी डायरेक्शन में प्रोपोगेट करती है। ठीक है, तो ये waveguide का काम क्या है, waveguide क्या करती है, जो भी हमें किसी भी सिग्नल को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ट्रांसमिट करना है, यदि हमें किसी भी लाइट को, किसी भी सिग्नल को पर्टिकुलर डायरेक्शन में ट्रांसमिट करना है ना, तो उसके लिए हमें जो डिवाइस चाहिए होता है उसको हम क्या बोलते हैं, waveguide बोलते हैं। ठीक है, और ये किससे बनी होती है, ये waveguide बनी होती है एक कंडक्टिंग पाइप से या कंडक्टिव मेटल से बनी होती है। एक कंडक्टिव मेटल से इसकी वॉल्स बनी होती है, लेकिन ये होलो होती है। ये जो waveguide डिवाइस होती है ये अंदर से होलो होती है, जिससे कि यहाँ पर लाइट्स ट्रेवल करती है, और इसकी वॉल्स जो होती है वो कंडक्टिव होती है। ठीक है, कंडक्टिव होने से क्या मीनिंग है कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और मैग्नेटिक फील्ड है उसका पैरेलल कंपोनेंट हुआ और मैग्नेटिक फील्ड का परपेंडिकुलर कंपोनेंट यहाँ पर वॉल्स पर जीरो होता है। ठीक है, जो हमने ईडी में इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में पढ़ते हैं वही कंडीशन यहाँ पर फुलफिल होगी। तो ये एक waveguide है जो कि ईएम वेव को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ट्रांसमिट करती है। ठीक है, तो ये होलो waveguide है। यहाँ पर इसकी जो लेंथ है ना, इनफाइनाइट लेंथ है जेड डायरेक्शन में, और एक्स डायरेक्शन में इसकी लेंथ हो जाएगी ए और विड्थ हो जाएगी इसकी बी। ठीक है, और जेड डायरेक्शन में ये क्या है, इनफाइनाइट है। तो यहाँ पर ईएम वेव इस तरह से ट्रेवल करेगी इसकी inside. Okay, so EM wave क्या होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड से बनी होती है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का जो जेड कंपोनेंट है और मैग्नेटिक फील्ड का जेड कंपोनेंट है उसको हम बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट। इसको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट बोलेंगे। और इसके जो ई एक्स ई वाई हो गया या फिर बी एक्स बी वाई हो गया उसको हम बोलेंगे ट्रांसवर्स कंपोनेंट। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्यों हम इसको लॉन्गिट्यूडनल बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ये इस डायरेक्शन में, जेड डायरेक्शन में ईएम वेव ट्रांसमिट कर रही है। ठीक है, वेव जिस डायरेक्शन में प्रोपोगेट कर रही है उस कंपोनेंट को हम बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट और अदर कंपोनेंट को हम बोलेंगे ट्रांसवर्स कंपोनेंट। ठीक है, और ये waveguide क्या करती है, पर्टिकुलर डायरेक्शन में ईएम वेव्स को ट्रांसमिट करती है।
क्वेश्चन ये है कि क्या ये ई एम वेव की जो हमारी रेंज होती है G X U V I M R, उन सभी रेंज की ई एम वेव को ये ट्रांसमिट कर सकती है क्या? आंसर है नहीं। ये जो वे, waveguides होती है एक हायर फ्रिक्वेंसी वाली ई एम वेव्स को ही ये ट्रांसमिट करती है, ठीक है, जिनको हम बोलते हैं माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी। माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी क्या कौन सी होती है? Ultra high frequency, super high frequency या फिर extremely high frequency, radio frequency जिसे हम बोलते हैं, उनको ही ये ट्रांसमिट करने का काम करती है। आपको याद रखना है waveguide जो होती है वो थ्री गीगा हर्ट्ज से लेकर थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज या फिर माइक्रोवेव जो फ्रिक्वेंसीज होती है उनको ट्रांसमिट करती है कौन? Waveguides, हायर फ्रिक्वेंसी को। लेकिन जो लोअर फ्रिक्वेंसी होती है जीरो से लेकर थ्री गीगा हर्ट्ज तक, उसको ट्रांसमिट करने का काम करती है ट्रांसमिशन लाइन। ये भी आपकी syllabus में है, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, आपकी waveguide से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको याद रखना हायर फ्रिक्वेंसी वाली जो ई एम वेव्स होती है उसको ट्रांसमिट करती है कौन? Waveguides, ठीक है। ट्रांसमिशन लाइन इसको ट्रांसमिट नहीं कर पाती क्योंकि हायर फ्रिक्वेंसी की जो वेव्स होती है उनकी लॉस भी हाई होता है, इसलिए ट्रांसमिशन लाइन में लॉस ज़्यादा हो जाता है, इसलिए ट्रांसमिशन लाइन इनको पास ट्रांसमिट नहीं करती, जबकि waveguide उसको ट्रांसमिट करती है, ठीक है। तो हाई फ्रिक्वेंसी या माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी को ट्रांसमिट करती है कौन? Waveguides in a particular direction, ठीक है।
देखो waveguide दो टाइप्स की होती है, एक तो रेक्टेंगुलर और सिलेंड्रिकल, ठीक है। सो शेप पर डिपेंड करता है कि waveguide आपकी किस तरह की होगी।
तो रेक्टेंगुलर waveguide से आपकी काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। Cut off frequency, modes, wave की जो सॉल्यूशंस होते हैं हम रेक्टेंगुलर waveguide पर ही सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आज हम रेक्टेंगुलर waveguide को देखेंगे। देखो इस तरह से होती है। यहाँ पर जेड डायरेक्शन में आपको बताया चुकी हूँ इनफाइनाइट लॉन्ग पाइप्स होते हैं, होलो होते हैं पाइप्स, और ये जो एक्स डायरेक्शन में इसकी जो लेंथ होती है वो ए होती है और इसकी विड्थ होती है बी होती है। वेव इस डायरेक्शन में प्रोपोगेट करती है, इसलिए इस डायरेक्शन में जो फील्ड की कंपोनेंट होते हैं उसको हम बोल रहे हैं लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट, और जो एक्स और वाई डायरेक्शन में जो फील्ड की कंपोनेंट होंगे उसको हम बोलेंगे ट्रांसवर्स कंपोनेंट। इसकी जो वॉल्स होती है वो कंडक्टिव मेटल से बनी होती है। जो waveguide जनरली होती है वो कंडक्टिव मेटल से बनी होती है और होलो होती है। और ये क्या करती है, थ्री गीगा हर्ट्ज से लेकर थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज तक की जो हाई फ्रिक्वेंसी ई एम वेव्स होती है उसको ट्रांसमिट करेगी यहाँ पर से, ठीक है। अब हम गाइड वेवलेंथ देखते हैं। तो गाइड वेवलेंथ को हम लैम्डा जी से डिनोट करते हैं। आ, क्या होती है, आ, जो ई एम वेव जो होती है जो ट्रैवल करती है, जिस वेवलेंथ से waveguide के अंदर ट्रैवल करती है उसको हम गाइड वेवलेंथ बोलते हैं। The wave travel inside the waveguide with this wavelength is called the guide wavelength, ठीक है। इसको लैम्डा जी से डिनोट करेंगे। आ, क्या होता है इसका formula, lambda free space upon में रूट में one minus lambda free space upon lambda C का होल स्क्वायर। तो लैम्डा नॉट भी बोल सकते हैं इसको या लैम्डा फ्री स्पेस भी बोल सकते हैं यदि। और लैम्डा सी क्या है, यहाँ पर लैम्डा सी है हमारी कट ऑफ
wavelength, ठीक है। तो यदि आपको कट ऑफ वेवलेंथ दे रखी हो, फ्री स्पेस में वेवलेंथ दे रखी हो और गाइड वेवलेंथ पूछते हैं तो आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ता है। क्या होता है, लैम्डा नॉट अपॉन में रूट में one minus lambda naught upon में लैम्डा सी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या है, हमारी गाइड वेवलेंथ है, ठीक है। तो हमने देखा कि हमारे जो वेव गाइड्स होती है वो रेक्टेंगुलर वेव गाइड्स होती है, वहाँ पर हाई फ्रिक्वेंसी की वेव ट्रैवल करती है। तो इसकी जो इक्वेशन है उसको हेलमोल्ट्ज ने दिया था, इसको हम हेलमोल्ट्ज वेव इक्वेशन बोलेंगे। हमारा टास्क क्या है, इस वेव इक्वेशन को सॉल्व करना, उससे हम जो भी सॉल्यूशन आएंगे उससे हम मोड्स निकालेंगे, साथ में हम वहाँ से कौन कौन सी फ्रिक्वेंसी यहाँ पर ट्रैवल कर सकती है और कौन कौन सी मोड्स यहाँ पर ट्रैवल कर सकते हैं, हमें वो निकालना है। तो यहाँ से हम कट ऑफ फ्रिक्वेंसी निकालेंगे, हम यहाँ से मोड्स देखेंगे, ठीक है। उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले वेव इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। तो इस वेव इक्वेशन को दिया था हेलमोल्ट्ज ने, जिसको हम बोलते हैं हेलमोल्ट्ज वेव इक्वेशन। वेव का फॉर्मूला होता है साई ई की पावर में आयोटा के जेड माइनस की ओमेगा टी। हम सेपरेशन मेथड के थ्रू इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के लिए हम बाउंड्री कंडीशन लगाएंगे। पहली बाउंड्री कंडीशन तो यही है कि यहाँ पर ये एक होलो कंडक्टिव पाइप होता है, मतलब वॉल पर क्या होता है, कंडक्टिव मेटल्स लगे होते हैं, मतलब ई पैरेलल होता है ज़ीरो और बी परपेंडिकुलर होता है यहाँ पर ज़ीरो। साथ में सेकंड हम कंडीशन लगाएंगे कि ये इनफाइनाइट लॉन्ग पाइप होता है इन द जेड डायरेक्शन, और इन कंडीशन को सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ पर हेलमोल्ट्ज की वेव इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो वेव हमारा सॉल्यूशन आता है इस तरह से। क्या होता है, साइन कांस्टेंट में साइन आएगा, फिर m pi x upon a sine n pi y upon b. यहाँ पर आपको याद रखना है एम के साथ यहाँ पर ए वाली डायरेक्शन आती है, एन के साथ यहाँ पर बी वाली डायरेक्शन आती है, और एम एन क्या है, यहाँ पर मोड्स को डिनोट करने हैं, ठीक है। और, और ए और बी क्या है, ए हमारी ये वाली लेंथ थी और बी हमारी इसकी जो विड्थ थी वो थी, ठीक है। सो यहाँ पर sine m pi x upon a और sine n pi y upon b है, और ये हमारी वेव का जो हमारा जेड और जिस डायरेक्शन में ट्रेवल करी वो फेज है। तो ई की पावर में आयोटा के जेड माइनस की ओमेगा टी। सो अब हम इस वेव इक्वेशन का वेव वेक्टर देखते हैं। क्या होता है, के जेड होता है। तो कैसे निकालते हैं किसी भी वेव इक्वेशन से wave vector, del square psi plus का k square psi equals to zero होता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डेल स्क्वायर साई करेंगे, इस साई को डेल स्क्वायर साई करेंगे, इक्वल्स टू में वो क्या आ जाएगा, माइनस का के स्क्वायर साई आ जाएगा। जो भी इसको सॉल्व करेंगे, जो भी वैल्यू आएगी उसको हम माइनस का के स्क्वायर से इक्वल कर देंगे। तो क्या आएगा, के स्क्वायर आता है हमारा omega square upon c square minus का एम पाई अपॉन ए का whole square plus n pi upon b का होल स्क्वायर, ठीक है। तो वहाँ से वेव वेक्टर निकलता है हमारा रूट में omega square upon c square minus का एम पाई अपॉन ए का whole square plus n pi upon b का होल स्क्वायर। वेव वेक्टर हमेशा पॉजिटिव रहता है और रियल नंबर रहता है, ठीक है।
आ, तो देखो यदि ये मान लो ये चीज़ बड़ी हो जाती है, if M pi upon A का whole square plus N pi upon B का होल स्क्वायर बड़ा हो जाता है omega square upon C square से, तो क्या हो जाएगा, ये चीज़ नेगेटिव हो जाएगी, रूट पे आके क्या हो जाएगी, रूट से बाहर आएगी तो क्या हो जाएगी, आयोटा बन जाएगी। तो वेव वेक्टर क्या बन गया, एक कॉम्प्लेक्स नंबर बन गया जो कि पॉसिबल नहीं है, मतलब वेव वेक्टर इस वेव, वेव जो होगी इस वेव वेक्टर से प्रोपोगेट नहीं करेगी। तो आपको याद रखना है कि जो हमारा omega square upon C square है वो हमेशा बड़ा होना चाहिए या फिर इक्वल होना चाहिए किसके, एम पाई अपॉन ए के होल स्क्वायर से plus N pi upon B के होल स्क्वायर से, ठीक है। सो ये हमारी क्या हो गई, एक तरह से हम बोल सकते हैं कट ऑफ फ्रिक्वेंसी हो गई, ठीक है। सो जो हमारा रेक्टेंगुलर waveguide है ना वो क्या करेगा, रेक्टेंगुलर waveguide जो इस फ्रिक्वेंसी से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी तो ही उसको क्या करेगा, ट्रांसमिट करेगा। अदरवाइज क्या होगा, यदि ये बड़ा हो गया ना तो क्या होगा, हमारा वेव वेक्टर क्या हो जाएगा, एक कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाएगा और हमारी वेव ट्रेवल नहीं कर पाएगी। तो उसके लिए हमें ये कंडीशन को फुलफिल करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या हो गई, हमारी कट ऑफ फ्रिक्वेंसी हो गई। ओमेगा सी क्या हो गई, हमारी कट ऑफ एंगुलर फ्रिक्वेंसी हो गई, क्या, सी पाई रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर, ठीक है। तो जो रेक्टेंगुलर वेव गाइड्स होते हैं वो ओमेगा सी या फिर उससे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी को ही क्या करते हैं, ट्रांसमिट कर पाते हैं। उस ई एम वेव की जो ई एम वेव है यदि उसकी फ्रिक्वेंसी ओमेगा सी से ज़्यादा है ना तभी वो क्या करेगा, उसको ट्रांसमिट कर पाएगा, ठीक है। इसलिए हम क्या बोल सकते हैं, रेक्टेंगुलर waveguide क्या होते हैं, एक तरह से हाई पास फिल्टर होते हैं, मतलब ये हाई फ्रिक्वेंसी को ओमेगा सी से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी को ही ट्रांसमिट कर पा रहे हैं, उसी हाई फ्रिक्वेंसी वाली ई एम वेव को ट्रांसमिट कर पा रहे हैं। तो रेक्टेंगुलर वेव गाइड्स क्या होते हैं, एक हाई पास फिल्टर होते हैं, ठीक है, जिसकी कट ऑफ फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ये होती है, ठीक है, इससे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी ही पास हो पाएगी। इसलिए ये इस कट ऑफ फ्रिक्वेंसी से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी वाली जो ई एम वेव्स है उसी को ही क्या करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं। हमने देखा माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी क्या होती है, हाई फ्रिक्वेंसीज होती है, तो ये ओमेगा सी से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी वाली को ही क्या करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं। तो ये हमारी क्या हो गई, कट ऑफ एंगुलर फ्रिक्वेंसी हो गई। अब हम फ्रिक्वेंसी देख लेते हैं। सो, हमें पता है एंगुलर फ्रिक्वेंसी क्या होती है, टू पाई एफ होता है। तो एफ क्या हो जाएगा, ओमेगा अपॉन टू पाई। तो हमें कट ऑफ फ्रिक्वेंसी निकालनी है तो हम इसको बोल देंगे एंगुलर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी। तो ये हो जाएगी हमारी कट ऑफ फ्रिक्वेंसी। तो कट ऑफ फ्रिक्वेंसी हो जाएगी क्या, omega C upon two pi. Omega C हमने निकाला क्या होता है, सी पाई, ओमेगा क्या निकला था हमारा, सी पाई रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर, अपॉन में कर देंगे टू पाई, तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो एंगुलर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी क्या निकल गई, सी अपॉन टू रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर। तो आपको ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला याद रखना है, या तो आप एंगुलर फ्रिक्वेंसी याद रख सकते हो या फिर फ्रिक्वेंसी याद रख सकते हो, ठीक है।
अब यहाँ से हम कट ऑफ वेवलेंथ निकालते हैं। क्या होती है वेवलेंथ का फॉर्मूला, न्यू इक्वल्स टू होता है सी बाय लैम्डा, या फिर हम बोल सकते हैं एफ इक्वल्स टू क्या होता है सी बाय लैम्डा। तो लैम्डा क्या हो जाएगा सी बाय एफ, ठीक है। तो सी बाय एफ, एफ क्या है हमारा सी बाय टू रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर। यहाँ से सी कैंसिल हो जाएगा, सी से C. So cut off wavelength क्या निकल गई, टू अपॉन में रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर। ये हमारी क्या हो गई, कट ऑफ वेवलेंथ हो गई। देखो एक एफ और लैम्डा के बीच में इन्वर्सली रिलेशन है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो, जो रेक्टेंगुलर वेव गाइड्स होते हैं वो क्या करते हैं, इस लैम्डा, लैम्डा सी से कम जो लैम्डा वाली वेवलेंथ है होती है उसी को ही क्या करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं। देखिए फ्रिक्वेंसी में हम अपोजिट बोलेंगे, एफ जो होना चाहिए हमेशा एफ सी से ज़्यादा होना चाहिए, जबकि वेवलेंथ होनी चाहिए लैम्डा सी से कम ही होनी चाहिए। वो ही ई एम वेव्स क्या होगी, waveguide में ट्रेवल करेंगी, ठीक है। सो, अब हम फेज वेलोसिटी और ग्रुप वेलोसिटी देखते हैं। आ, तो हमें पता है कि जो waveguide होती है उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट मोड्स की वेव्स ट्रेवल करती है, तो वहाँ से हम ग्रुप वेलोसिटी और फेज वेलोसिटी देखते हैं। तो क्या होती है, हमें पता है वेलोसिटी है तो वहाँ पर सी की टर्म तो आएगी, तो सी अपॉन में रूट में one minus lambda naught upon lambda C का होल स्क्वायर, और ग्रुप वेलोसिटी होती है सी मल्टीप्लाई में रूट में one minus lambda naught upon lambda C का होल स्क्वायर। देखो ये टर्म देखी देखी सी लग रही है, कहाँ पर देखी थी हमने, गाइडेड वेवलेंथ में देखी थी। क्या होती है, लैम्डा नॉट अपॉन में रूट में one minus lambda naught upon lambda C का होल स्क्वायर, ठीक है। इसका जो डिनोमिनेटर है वो हमारे फेज वेलोसिटी और ग्रुप वेलोसिटी में यूज होता है, लेकिन ये वेलोसिटी है तो यहाँ पर सी की टर्म आती है, तो इस तरह से आपको ये फॉर्मूले याद रखने हैं, ठीक है। अब हम मोड्स की बात करते हैं। तो waveguide के अंदर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस आपके नेट में आते हैं, मोड्स ही देंगे एंड then फिर आपसे फॉर्मूला पूछते हैं। सो मोड्स क्या होते हैं, यूनिक डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं ट्रांसवर्स और longitudinal electric and magnetic field के। सो मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड का ट्रांसवर्स लॉन्गिट्यूडनल जो कंपोनेंट्स होते हैं उसका यूनिक डिस्ट्रीब्यूशन को ही हम मोड्स बोलते हैं। तो तीन टाइप्स के मोड्स होते हैं, टीई मोड, टीएम मोड और टीईएम मोड, ठीक है। यदि हम waveguide की बात करते हैं तो waveguide में सिर्फ दो ही मोड्स होते हैं, टीई मोड और टीएम मोड। टी क्या होता है, ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक, और टीएम का मतलब होता है ट्रांसवर्स मैग्नेटिक मोड, ठीक है। ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक का मतलब क्या हुआ कि ट्रांसवर्स कंपोनेंट होते हैं वो इस मोड में होते हैं, और टीएम का मतलब हुआ कि यहाँ पर ट्रांसवर्स मैग्नेटिक कंपोनेंट होते हैं।
ठीक है। अब कैसे पता चलेगा कि कौन सा ट्रांसवर्स है कौन सा मैग्नेटिक है, तो मैं आपको बता चुकी हूँ वेव जो ट्रैवल करती है वो जेड डायरेक्शन में जनरली ट्रैवल करती है। तो वेव जिस डायरेक्शन में ट्रैवल करेगी उस कंपोनेंट को हम लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट बोलेंगे। तो जेड कंपोनेंट होंगे हमारे वो लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट होंगे, और एक्स वाई के कंपोनेंट क्या होंगे हमारे ट्रांसवर्स कंपोनेंट होंगे। क्यों? क्योंकि वेव जो ट्रैवल कर रही है वो जेड डायरेक्शन में ही ट्रैवल कर रही है। तो जेड डायरेक्शन के कंपोनेंट को हम लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट बोलते हैं और अदर कंपोनेंट को हम बोलते हैं ट्रांसवर्स कंपोनेंट, ठीक है। तो टीई का मतलब क्या हुआ, ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक मोड। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की ट्रांसवर्स कंपोनेंट यहाँ पर होते हैं, ठीक है, प्रेजेंट होते हैं यहाँ पर। इसके अलावा लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट नहीं होते हैं, तो लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट कौन से होंगे, जो भी जेड वाले होंगे। इसका मतलब यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट नहीं होते हैं। लॉन्गिट्यूडनल मतलब जेड वाले कंपोनेंट, वो भी इलेक्ट्रिक के जेड कंपोनेंट नहीं होते हैं। मतलब ये क्या होंगे, ई जेड क्या होगा यहाँ पर जीरो होगा। तो टीई में सिर्फ ट्रांसवर्स कंपोनेंट होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट मतलब जेड डायरेक्शन वाले कंपोनेंट नहीं होते हैं, इसलिए ई जेड यहाँ पर क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। यहाँ पर हम सिर्फ इलेक्ट्रिक की बात कर रहे हैं, मैग्नेटिक की तो बात ही नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैग्नेटिक के बारे में कुछ बात नहीं हो रही, तो मतलब यहाँ पर मैग्नेटिक का जेड कंपोनेंट नॉन जीरो होता है। तो ये चीज आपको याद रखनी है, टीई में ई जेड कंपोनेंट जीरो होता है और H Z component non zero होता है, ठीक है। सेम हम टीएम की बात करते हैं, मतलब ट्रांसवर्स मैग्नेटिक मोड, मतलब मैग्नेटिक फील्ड के यहाँ पर ट्रांसवर्स कंपोनेंट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सिर्फ ट्रांसवर्स कंपोनेंट ही होते हैं, मतलब लॉन्गिट्यूडनल कंपोनेंट जो कि जेड डायरेक्शन में होते हैं वो नहीं होते हैं। इसका मतलब यहाँ पर एच जेड क्या होता है, जीरो होता है, और ई जेड क्या होता है यहाँ पर नॉन जीरो होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट याद रखना है, टी ई जब भी, भी लिखा जाए इसका मतलब है यहाँ पर ई जेड क्या है, जीरो है, और एच जेड क्या है, नॉन जीरो है। और टी एम है मतलब एम वाला में एच जेड क्या होगा, जीरो होगा, और जीरो होगा, और ई जेड क्या होगा हमारा, नॉन जीरो होगा, ठीक है। तो ये दो ही मोड्स होते हैं waveguide में, आपको टी और टी एम दो ही मोड आपको क्वेश्चंस में मिलेंगे। अब हम टी ई एम मोड की बात कर लेते हैं, लेकिन ये waveguide के अंदर नहीं होते हैं। टी ई एम मतलब transverse electric and the magnetic mode, जिसके अंदर सिर्फ ट्रांसवर्स कंपोनेंट ही होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल या फिर जेड डायरेक्शन वाले कंपोनेंट नहीं होते हैं। तो मतलब ई जेड और एच जेड यहाँ पर क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। ये जो मोड होते हैं वो कहाँ पर होते हैं, ट्रांसमिशन लाइन में। ट्रांसमिशन लाइन क्या होती है, जो कि ई एम वेव को प्रोपोगेट करती है, लेकिन लो फ्रिक्वेंसी की ई एम वेव को जो प्रोपोगेट करती है वो होती है ट्रांसमिशन लाइन। और इसके अंदर जो मोड होते हैं वो होते हैं टी ई एम मोड्स, ठीक है।
लेकिन जो waveguides होते हैं उसके अंदर सिर्फ दो ही मोड होते हैं, टीई मोड। टीई मतलब यहाँ पर सिर्फ ट्रांसवर्स कंपोनेंट ही होते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के, मतलब ई जेड क्या होता है जीरो और एच जेड क्या होता है यहाँ पर नॉन जीरो। यहाँ पर जो function H Z non zero होता है इसका मतलब फंक्शन क्या होगा यहाँ पर एच जेड का, एच जेड का फंक्शन होता है कॉस में होता है, cos m pi x upon A, cos n pi y upon B. आपको याद रखना है एच जेड के लिए यहाँ पर कॉस आता है। और टी एम मोड है मतलब यहाँ पर मैग्नेटिक कंपोनेंट जो होंगे लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में वो जीरो होंगे, मतलब एच जेड क्या होगा यहाँ पर जीरो होगा, ई जेड यहाँ पर नॉन जीरो होगा। तो ई जेड की जो वेव फंक्शन होगा वो साइन में आता है, क्या आता है sine n pi x upon A और sine n pi y upon B, ठीक है। तो आपको ई के लिए याद रखना है साइन आता है और एन के लिए मैग्नेटिक फील्ड के लिए आता है कॉस आता है, ठीक है। सो, अब हम डोमिनेंट मोड की बात करते हैं। देखो हमने देखा वो जो मोड होते हैं waveguide में तो दो मोड्स होते हैं, ठीक है, टीई मोड और टीएम मोड, ठीक है। तो waveguide में दो मोड होते हैं, टीई मोड और टीएम मोड। इसमें भी हम डोमिनेंट मोड देखेंगे। डोमिनेंट मोड क्या होते हैं, वो मोड जहाँ पर हमारी कट ऑफ फ्रिक्वेंसी सबसे लोएस्ट होती है। ऐसे ऐसे मोड जहाँ पर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी सबसे लोएस्ट होती है उसको हम डोमिनेंट मोड बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जिस जिसकी फ्रिक्वेंसी सबसे लोएस्ट होती है, जिसकी कट ऑफ फ्रिक्वेंसी सबसे लोएस्ट होती है, वो मोड ही हमारे waveguide में सबसे पहले क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। इसलिए उस मोड को हम क्या बोलते हैं, डोमिनेंट मोड बोलते हैं, ठीक है। और ये ये किस पे डिपेंड करते हैं, एम और एन की वैल्यू पे। क्यों? देखो कट ऑफ फ्रिक्वेंसी क्या होती है, सी बाई टू रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर सी कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है, बी कांस्टेंट है, तो लोएस्ट और हाईएस्ट वैल्यू किस पे डिपेंड करेगी, एम और एन पे। तो एम और एन की वो वैल्यू जहाँ पर हमारी कट ऑफ फ्रिक्वेंसी लोएस्ट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, डोमिनेंट मोड बोलते हैं। तो हम कैसे निकालेंगे उसको देखते हैं। टीएम मोड, टीएम मतलब जहाँ पर एच जेड की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, और ई जेड की वैल्यू क्या होती है, नॉन जीरो होती है। ई जेड मतलब क्या होता है, जहाँ पर साइन फंक्शन होगा, sine m pi x upon A और sine n pi y upon B होगा, ठीक है। अब हमें एम और एन की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ पर एम और एन की क्या वैल्यू रखें कि वेव फंक्शन नॉन जीरो रहे। तो टी एम मोड के लिए हम एम और एन की क्या वैल्यू रखेंगे कि ई जेड नॉन जीरो है। देखो एम और एन की वैल्यू जीरो जीरो रखेंगे तो ई जेड जीरो हो जाएगा और एफ की वैल्यू, एफ तो जीरो हो ही जाएगा, सी बाई टू रूट में एम अपॉन ए का whole square plus N upon B का होल स्क्वायर। तो एम और एन की वैल्यू यदि जीरो जीरो रखेंगे तो फ्रिक्वेंसी तो जीरो होगी, साथ में ई जेड की वैल्यू भी जीरो हो जाएगी, जो कि नहीं होनी चाहिए टी एम मोड के लिए, ठीक है। तो ये नॉट अलाउड मोड हो गया। हमें तो डोमिनेंट मोड चाहिए जहाँ पर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी की वैल्यू हो भी और सबसे लोएस्ट हो। यदि हम एम एन की वैल्यू जीरो वन पुट करते हैं तो जीरो वन पुट करेंगे तभी भी ई जेड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और वन जीरो पुट करेंगे तभी भी ई जेड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो टी एम मोड के लिए जीरो वन वन जीरो और जीरो जीरो मोड अलाउड नहीं है, ठीक है, नॉट अलाउड रीजन, क्योंकि हमें तो ई जेड क्या चाहिए, नॉन जीरो चाहिए।
टी एम मोड में, ठीक है। सो हम एम एन की वैल्यू वन वन पुट करेंगे तभी साइन फंक्शन एग्जिस्ट करेगा और नॉन जीरो होगा। वन वन पुट करेंगे तो फ्रिक्वेंसी की वैल्यू क्या होगी, सबसे लोएस्ट आएगी। तो एम एन की कौन सी वैल्यू के लिए हमारे हमें डोमिनेंट मोड मिलेगा, वन वन। तो T M one one is a dominant mode, ठीक है। अब हम टी ई मोड के लिए डोमिनेंट मोड निकालते हैं, मतलब हम टी ई मोड के लिए एम और एन की वो वैल्यू देखते हैं जहाँ पर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी क्या हो, सबसे लोवेस्ट हो। टी ई क्या होता है, जहाँ पर ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक फील्ड हो, मतलब यहाँ पर ई जेड का कंपोनेंट क्या हो, जीरो हो, मतलब एच जेड क्या हो, नॉन जीरो हो। एच जेड मतलब बी जेड, बी जेड मतलब जहाँ पर कॉस की टर्म्स हो, cos m pi x upon A और cos n pi y upon B, ठीक है। अब हमें डोमिनेंट मोड देने देखने हैं, मतलब हमें एम और एन की वैल्यू देखनी है। देखो एम एन की वैल्यू पहले हम जीरो जीरो पुट करते हैं, तो जीरो जीरो पुट करेंगे तो देखो बी जेड तो नॉन जीरो हो रहा है, लेकिन हमारी जो फ्रिक्वेंसी की है वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, जो कि अलाउड नहीं है। क्यों अलाउड नहीं है? यदि हमें फ्रिक्वेंसी की कट ऑफ फ्रिक्वेंसी की वैल्यू जीरो रख दी, इसका मतलब ये जो waveguide है सारी फ्रिक्वेंसी को क्या कर रहा है, अलाउ कर रहा है, जो कि waveguide में पॉसिबल नहीं होता। इसलिए हम जीरो जीरो वैल्यू नहीं लेते हैं, ना तो टी एम में लेते हैं ना ही टी ई में लेते हैं। अदरवाइज तो ये हो जाएगा कि ये ऐसा एक waveguide है जो हर फ्रिक्वेंसी को अलाउ कर रहा है, ठीक है, जो कि अलाउड हम पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एम एन की one zero zero one value put करते हैं। एम एन की वन जीरो वैल्यू पुट करते हैं, वन जीरो वैल्यू पुट करते हैं तो बी जेड क्या हो जाएगा, नॉन जीरो, और फ्रिक्वेंसी भी यहाँ पर क्या हो जाएगी, नॉन जीरो हो जाएगी। क्या हो जाएगी, यदि वन जीरो पुट करते हैं तो हमारे यहाँ पर क्या आएगा, एम अपॉन ए का होल स्क्वायर आएगा, मतलब सी अपॉन टू ए आएगा, तो फ्रिक्वेंसी क्या आएगी, सी अपॉन टू ए। तो ये अलाउड है, ठीक है। अब हम जीरो वन की वैल्यू पुट करते हैं, जीरो वन की वैल्यू पुट करते हैं तो भी बी जेड क्या होएगा, नॉन जीरो की कॉस जीरो वन होता है, तो बी जेड नॉन जीरो हुआ और फ्रिक्वेंसी की वैल्यू भी नॉन जीरो आएगी। क्या आएगी, सी अपॉन टू बी आएगी इस टाइम पे, सी अपॉन टू रूट में एन अपॉन बी का होल स्क्वायर आएगा, तो सी अपॉन टू बी हमारी फ्रिक्वेंसी की वैल्यू आई, ठीक है। तो ये भी क्या हो गई, अलाउड हो गई, ठीक है। यहाँ पर हमारी बी जेड की वैल्यू जो हमारा फंक्शन है वो नॉन जीरो है और फ्रिक्वेंसी भी आ रही है, तो ये अलाउड मोड्स हो गए, ठीक है। तो टी ई वन जीरो और टी ई जीरो वन ये दोनों ही हमारे क्या है, डोमिनेंट मोड होंगे। तो डोमिनेंट मोड डिपेंड करता है ए और बी की वैल्यू पे। तो टी ई में T E one zero, T E zero one दोनों ही हमारे डोमिनेंट मोड होंगे, लेकिन इनमें से भी कौन सा डोमिनेंट, इन दोनों में से भी कौन सा डोमिनेंट है वो डिपेंड करता है ए और बी की वैल्यू पे, ठीक है। यदि ए बड़ा है बी से, यदि ए बड़ा है बी से तो ए बड़ा होने पर ये क्या हो जाएगा, ये वाली फ्रिक्वेंसी लोवेस्ट हो जाएगी और ये हो जाएगा क्या हमारा डोमिनेंट मोड, क्योंकि डोमिनेंट मोड वो मोड होते हैं जहाँ पर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी लोवेस्ट होती है। तो इस केस में क्या होगा, ये वाली फ्रिक्वेंसी लोवेस्ट हो जाएगी तो टी ई वन जीरो क्या हो जाएगा, डोमिनेंट मोड हो जाएगा। लेकिन यदि waveguide ऐसा बनाते हैं हम जहाँ पर बी की वैल्यू ज़्यादा है, जो बी विड्थ है ये विड्थ ज़्यादा है और ए विड्थ कम है, तो इस केस में क्या होगा, ये वाली फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, लोवेस्ट हो जाएगी, और ये वाला मोड क्या हो जाएगा, डोमिनेंट मोड। तो T E zero one dominant mode कब होगा, जब बी की वैल्यू जाओ, बी जो हमारी विड्थ है वो ज़्यादा हो, ठीक है। तो इस तरह से हमें देखना है टी ई में जीरो वन और वन जीरो में से कौन सा डोमिनेंट मोड है, लेकिन टी एम में वन वन ही क्या होता है, डोमिनेंट मोड होता है। अब हम सर्कुलर waveguide की बात करते हैं। तो सर्कुलर waveguide में जो डोमिनेंट मोड होता है वो टी ई वन वन होता है। देखो हमने रेक्टेंगुलर में देखा, रेक्टेंगुलर में दो मोड्स होते हैं, टी ई और टी एम मोड्स। तो जो टी, टी ई मोड है वो टी ई वन जीरो और टी ई जीरो वन दोनों ही डोमिनेंट मोड होता है, लेकिन डिपेंड करता है ए बड़ा है कि बी। जनरली ए बड़ा होता है इसलिए टी ई वन जीरो ही डोमिनेंट मोड होता है, और टी एम में डोमिनेंट मोड होता है टी एम वन वन, ठीक है। एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लेते हैं। और यदि हम सर्कुलर की बात करते हैं तो सर्कुलर में जो डोमिनेंट मोड होता है वो होता है टी ई वन। सो अब हम waveguide की इम्पेडेंस को देखते हैं। देखो waveguide के अंदर वेव ट्रेवल करती है और वेव का क्या होता है, इम्पेडेंस होता है। तो टी ई और टी एम वेव के लिए हम क्या देखेंगे, इम्पेडेंस देखेंगे। तो टी ई वेव के लिए इम्पेडेंस क्या होगा, जेड नॉट अपॉन में रूट में one minus lambda naught upon lambda C का होल स्क्वायर। और टी एम के लिए जो इम्पेडेंस होगा वो होगा जेड नॉट मल्टीप्लाई में रूट में one minus lambda naught upon lambda C का होल स्क्वायर। जहाँ पर लैम्डा नॉट क्या है, फ्री स्पेस में वेवलेंथ, और लैम्डा सी क्या है, कट ऑफ वेवलेंथ, ठीक है। ये चीज़ हमने कहाँ देखी थी, हमने गाइडेड वेवलेंथ में भी देखी थी, लैम्डा जी में भी देखी थी, ठीक है। और यही हमने फेज स्पेस और ग्रुप जो वेलोसिटीज़ होती है उसमें भी हमने देखी थी, ठीक है। और ये अब हम इम्पीडेंस में भी देख रहे हैं, तो ये टर्म हमारी सेम रहती है। इम्पीडेंस है तो, अ, इम्पीडेंस वाली टर्म तो आएगी आएगी, और सेम हमारे ग्रुप वेलोसिटी और फेज वेलोसिटी में वेलोसिटी थी तो सी वाली टर्म आ रही थी, ठीक है। और, अ, गाइडेड वेव थी तो वहाँ पर लैम्डा नॉट की टर्म आ रही थी ऊपर, ठीक है। तो इस तरह से आपको, अ, फॉर्मूलेज याद रखने हैं। सो अब हम इसके बाद क्या देखेंगे, क्वेश्चंस को देखते हैं।